अच्छा, assignment number 3 जो है, उसमें करना ये है कि एक program बनाना है, if and else related कुछ पूछ रहे हैं? कोई question हो तो पूछ लिएगा, बताना चाहरा हूं कि assignment number 3 जो है, इसमें एक program बनाना है, यानि write a program in which calculate total marks in a course and print course grade by using if and else, यानि बजायर एक simple सा program है कि जिसमें आपने mid term कोई assignments, lab work और final के marks लेने उसके मैंने ranges बता दी हैं, जो हमारे एक patron है, भी हूँ का तो उसी को मैंने follow किया तो उसमें आपने numbers input लेने हैं लेकिन इसमें शर्फ कुछ इस तरह से है कि अगर let's suppose कि mid term के number 0 से कम enter हों या 15 से ज्यादा हों तो वो error दे दे, error के दे कि जी आपने जो number input दी है, it's a wrong input to take again, सही है, जब तक वो 0 से लेकि 15 के अंदर तक number नहीं ले लेता, आपने mid term के number recall लेते चले आने infinite time, सही है, अगर वो 0 दे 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 या 1 दे दे दे, until 15 दे दे तो फिर आपने अगले step पे जाना है, पिर आपने quiz के number user से input लेने, quiz की range है वो 0 से लेकि 5 के दर्मयान है, सही है, 0 से 5 की दुम्यान number input लेना है, अगर इसे कम या इसे ज्यादा number input लेना है, तो आपने दुबारत से number input लेना है, इसी तरह इन पांचों values की जो मैंने mid term के assignment, lab work and final की number लेना है, तो से range के अंदर input लेना है, once the number has been taken, आपने इसको total करना है, total करके फिर ये मैंने कुछ grades लिखे मैं, although this is not like 100% at BHU, but like a general for your practice, कि अगर overall number जो है, वो 90 और से उपर आते हैं, तो वो grade A शो कर देए, यानि मेंज के total number भी प्रिंट करवाईएगा, total number की कितने total number है, ताके मैं आइट लिखे मैं अगर इसमें थोड़ा सा ये दिहान रखे हैं, कि इसमें जो numbering, although के इस हो के integer में ले ल decimal values आ रही हैं सही ने, यानि means कि अगर 79.99 है तो इसका C grade बनना चाहिए, अगर 80 होते हैं तो इसका B grade बनना चाहिए, तो ये ranges दीन ही है, ranges का आपने apply करना है, कि जितना total number आ रहा है, उसके अगें से apply करना है, ये मैंने नीचे hint दिया हुए, कि मिट्टम के marks इसना आपने 15 ल आपने 5 marks दी हैं तो इसका पर आगी चला गया, पर assignment के marks आपने 10 के पीच में ना हो, अगली step के नहीं जाएगा, प्रोग्यम को मैंने आपके बनाने के इतना असान कर दी है, कि पूरा का पूरा मैंने hint दे दिया है, आपने करना है कि पहले आपने मिट्टम के मिट्टम के मा सही ना, अगर तो वो marks जो हैं वो 0 से लेके 15 के बीच में हैं तो डेफिनिटली ये वाइल की condition जो होगी false हो जाएगी, ठीक है, ये condition सिर्फ उस वक्रू हो कि अगर आपने marks incorrect लिए हैं, सही ना, अगर incorrect marks लिए हैं तो इसका मतलब है कि आपने इस while की body के अंदर आजाएगा प्रोगेम और ये उस वक्त तक repeat होता रहेगा, जब तक कि आप सही marks इंटर ना करते हैं, सही ना, तो यहां पर आप लेखें कि आपकर वाइल लूप का इस में प्लस प्लस माइनस माइनस की जरूरत नहीं है, तो वाइल को हम एक अलग अदास में यहां पर यूज कर सकते है जो आपको two and false में answer दे और आगे चला जाएं, सही ना, लेकिन यहां पर हमारे पास जो assignment में शर्ट यह है कि जब तक कि वो सही marks इंटर ना कर दे, वक्त तक वो repeat पर repeat होता रहा है, और incorrect input पे या incorrect marks के ओपर message देता रहा है, तो जब भी repetition की बात आती है, तो हमें लूप को इस आती है, यहां पर मैंने दो लूप का जिकर किया है कि आप इस program को वाइल लूप से या डू वाइल लूप से बना सकते हैं, एक hint है बसी कली सही है, तो यहां पर फॉर का लूप इतना suitable नहीं है, तो इस तरह से आपके एक idea हो जाएगा कि यहां पर फॉर लूप इस्तमाल न इत से पहले तक submit कराते हैं, टीम्स का मैंने इस वेसे दिया कि टीम्स के अंदर गया, मैंने deadline डाली भी है, यहीं 29 मई तक यह assignment upload होगा, उसके बाद यह upload नहीं होगा, तो make sure कि 29 मई तक इसको upload करनें, जल्दी ना करें, submit कराने की, ताकि आराम से इसको अच्छी तरह से test करके submit कराएं, ठीक है ना, फिर वही कि एक दफा कर submit हो गया, उसमें कोई error आए, तो फिर numbers योंगे, detect होंगे, minus होंगे, तो जल्दी ना करें, तो कुछ तो students है, इसको submit कराने कुछ कर रहा है, तो उनको मैं अभी फिलहल मना कर रहा हूं, अच्छा, बाकी फिर यह कि जो कल का quiz है इसके इससे related भी मुझे बहुत ज्यादा messages आ रहे हैं, खास करो नो students के, जिनका quiz अच्छा नहीं हुआ, सही ना, तो भई यह तो, it's a part of the life के, जिसा final exam है, exam एक दफा होता है, अगर आपने exam अच्छा दिया, तो definitely you will be pass, you will be good grade, if you do not pass, then definitely you will fail, so अब तैयारी नही थी, यह नह आया होगा था, एक हफते से ज्यादा से पहले का पता आया होगा था, और इसके practice भी मैंने बता दी थी, Google पर जाएं सर्च कर रहे हैं, अब अराम से आपको practice question बे तहाशा आशा आपको इस पर Google पर मिल जाएंगे, इस नहीं हैं, अगर आप Google पर जाते हैं, तो, यहां पर आ प्लस प्लस लूप कोईज, अलड़ी मैंने इस नहीं से लिख करके सर्च कर आया हुआ है, एक आध सवाल मैंने net से भी उठाया हुआ है, सही ना, कि net से भी मैंने pick करके उसको आपके इसमें add कर दिया है, तो, कोई भी से मैंने random ले extreme क्लिक कर दिया, तो, यह लूप का आशा आ रहे हैं, सही ना, internet पे मिल जाएंगे, scanses भी कहीं नहीं होंगे, इसके इंदर, जी, अच्छा, एक minute रुक है, मैं share करादर, तो, नो पादर, अब show हो रही है, अच्छा, अब, इनि सरही assignment था सही, न, assignment आप लोगों ने अगर नहीं देख रहे हैं, तो, करणिए देख लें इस assignment को, तो, इसकी due date 29 मही है, तो, मोर दन 2 weeks का मैंने time लिया, इसा ही है, हमारे total, जी, जी बोलें, हाई यनिमीन्स के जो असाइमेंट है ये आपने इसका सोर्स कोड की है डालनी है पूरा कोड लिखना है और पिर जो आउटपुट आपने एंटर किया है तो उसको कॉपी करके और उसमें पेस करके आउटपुट करके सब्मिट कराना है जिससरे हम लोग लैफ फाइल बनाते है ना उसी तरह से बनाना है बस सीड़ो कोड नहीं लिखना है इसके अंदर तो मैं बता रहा था कि अगर आपने फुद से प्रैक्टिस करनी है और किया किते हैं इसको इस से रिलेटेट से मैं ऑल लाइन कि इसको इस ले रहा हूं उसमें इसन सी प्रस प्रस लूप इसमें गया सभी नहीं इस पर बहुत आशाया है इनी मीन्स कि आप देख रहेंगे आपके बसके हैं सवालात आ रहे हैं इसकी यह वाला सवाल की मैं बात कर रहा हूं तो यह कुशिन मैंने अलुड़ी आप से पूचा था और इसमें इसमें से कौन साय जो वर्क नहीं करेगा तो इनकी आप खुद से थोड़ सी प्रैक्टिस करें बहुत सारी वैब्साइट्स यह सारी वैब्साइट्स पर आपको बेताशा कुश्चिन्स मिल जाएंगे मुल्टिपल च्वेश्चिन्स और फुद से भी आप मैंने एक फॉर्मिट बनाया हुआ था कि लूप लिखा हुआ था उसके नीचे फी कंडिशन लिखी हुई थी तो जहां पर मैंने एंड गेट लगाएं में वहां पर और और गेट लगा के देख लें जहां पर मैंने आ मेंस के हो सकती है को इतना बड़ा इश्यू नहीं है स्कूशिश में यह करूँगा कि कोईस जो है ना आपकर आपकर कोई किस मिस हो जाए या फिर कोई किसी में नंबर काम आए हैं तो वो उस्से हो जाएगा यानि मैं इसके जो जिसमें जो बेस्ट फाइव होंगे तो मैं उनको काउंट कर दूंगा सिर्फ कल के कोईस के लिए एक पर्मीशन यह है कि तकरीबन मेरे खाल में एट सुडेंट्स हैं सही न जो के अपियर नहीं हुए थे कोईस के अंदर तो उनके लिए एक एक्स्ट्रा कोईस में रेंज कर दूंगा लेकिन कि अनके ट्विंटी पर्सेंट नंबर यूंगे वो कम होंगे बिकास तो वो लेट हैं और फिर जिन्होंने टाइम पर दिया तो उनको प्रिफिंस मिलेगी ओन टाइम वालों को तो समझ लें कि उनके एट कुश्चिंज होंगे उन्होंने एट में से आंसर देना होगा तो फिर मुझे वो टाइम स्लोट बता दें जो जिन्होंने कुईस मिस किया है लेकिन जिन्होंने एटेम्ट किया है तो वो एलिजिबल नहीं है वो फिर वो अब कुशिश करें के आगे जो आएंदा फाइव जो मैं कुईस लूँगा तो इसमें वो बेस परफॉर्म अपन अब कोई कुश जी मैं कर दूंगा आज कर दें जो मैंने कुईस दिया था ना उसकी कुशिंस में आशियर को आज करते हैं लेकिन यह ना साथियर रहे है कि वो दुबारा रिक्वीट होंगे लेकिन जस्वर्य प्रक्राइब इस पर आज का फिर टॉपिक स्टाट करते हैं यह ना साथियर वक्राइब टॉपिक की जड् जाव सरव आ हैरे दाख स सबस्क्राइब दॉपर औरå लीनियर वे, लेकिन इसको एक वर्च्वाली जो हमारे पास जो आउट्पुट आता है, इस शोइंग दर 2D फॉर्म, सही ना, इसमें जो मोस्ट कॉमन एक्जेम्पल हमारी होगी 2D आरे की वह है, मैट्रिक्स की, के जो मैट्रिक्स अगर आपने की हैं, के अडिशन, सुट्रेक्शन और मुल्टिक्शन अगरा करते हैं, जुसमें हमें 2D आरे की जुरूरत पढ़ती है, तो लेट सी के हाव इक सब्सक्राइब, आपने किस टाइप में बनाना है, इंटेजर फ्रोड करेक्टर टाइप, जो भी आरे का आप नाम देना चाहें, अब यहां पे बिसी के लिए साइस तो आएगा, लाइक दाइज आप किस साइस का अपने 2D आरे क्रेट करना है, उसमें जो साइजे सें, तो फस्साइजे सें के यह आप कितना साइस होना चाहिए, जो साइजे सें तो यह दो साइस विल बिर्वाइड, इसका मतलब है कि यह जो आरे है, इसके अंदर जो आप यूजर से इंपुट लेंगे, तो उसमें जो इंपुट आएगा रोज के अंदर, तो लाइक होरिजॉंट लाइन के अंदर, तो वो तक्रीबन 10 वेल्यूस इंपुट आएगी, और वर्टीकली तोर पे 20 वेल्यूस तो टोटल इस पॉर्टीक्लर अरे के अंदर जो आप डेटा इंपुट इंपुट आएघ हो वो अबाउट 200 वेल्यूस जो आ है वो यूजर से इंपुट ले रहे हो, था हिना 200 की, हमेशा अपस में मल्टिप्लाए होंगी यूनकी डोनों वेल्यूस अंको मुंटिप्लाव If you want you can put the value in a particular location like for example if this is a declaration 10 and 20 और उसके अंदर आप क्या करते हो कि एक value है like the 15 को आपने insert करना है तो आपने क्या करना है कि आपने उस particular location बतानी है So 3 और 4 का मतलब कुछ इस तरह से होगा कि array की जो हमारी third location है नहीं third location से मिनाद गी होगा कि 0, 1, 2 नहीं 2 के उपर जो 2 location of row और third location of the column पे 15 की value को insert करना है फिर इसी तरह फिर इस particular location से किसी value को extract करना हो तो आपने 3 by 4 से लिखके और y के जो variable उसके अंदर आप 15 की value को extract कर सकते हो इसको अब ही मैं paint में भी थोड़ा सा करके दिखा देगा हूँ फिर इसके बाद फिर इसको coding के अंदर हम इसकी practice कर लेंगे है अच्छा फिर जो मैंने बात की थी कि जो यह 2D है सही ना it is representing light like पहले मैं paint पे इसको ले चलता हूँ ताके इसमें आपको इस idea हो जाए कि मैं जो बात करना चाहरा हूँ कि इसका जो values है ना वो कुछ इससरा से represent होंगी कि let's suppose कि 2, 4, 1, 4 इसी तरह इनी आपका इनी matrix की जो values है वो generate हो रही होती है तो यह जो value आ रही है basically 2 by 2 का matrix है तो अगर इससरा का matrix आपने कोई बनाना है ना तो उसका जो variable होगा वो कुछ इससरा से होगा कि int, array, square bracket of 2 and then square bracket of 2 तो यह basically इसकी declaration है तो यह जो अगर आपने इससरा की values user से input लेनी है तो यह आपने इसको declare कर दिया, यह आपका array का नाम आ गया यह 2 by 2, उसका मतलब है 4 values जो है वो user से input ली जा रही है तो आप input जो लेंगे वो तो एक sequence में लेंगे आप scene, scene के बाद जब आप input लेंगे तो वो 2, 4, 1 और 5 आप इससरा से input लेंगे user से, सही है input तो आपका ऐसे ही आएगा लेकिन जो इसका data display होगा ना output screen के उपर वो कुछ इससरा से होगा 2, 4, 1, 5 इसमें यहनी means के वो रिप्रेजेंट कर रहा है यहनी means के यह वाला जो point है सही है यह रिप्रेजेंट कर रहा है कि इसको मैं थोड़ा सा different form लेता हूँ कि जहां पर पहला two मेरा आया है यह बिसी के लिए zero zero की location होगी है और उसके बाद फिर यहां पर जोई four आ रहा है यह zero one की location है और यहां पर जो one आ रहा है यह है one zero की location और फिर यह वाली जो five जहां पर है यह है one one की location यह मैं आप पर बता रहा हूँ location सही ना यह मेरी values है यानि means के अब गे जो array है बंडी array में क्या होता है जिरो one two three four कर करके location आती थी जबकि अगर इसाँ two d array तो इसमें हमारे पस दो points है जनी row and column zero row zero column पे two है फिर zero row के उपर और first column के उपर मेरे पास four है और इस तरह से values जो है वो read on होगी two by two की तो इसी तरह अगर मेरे पास पोई एक array है one two three 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, so this is also the matrix, एक matrix है मेरे पास, ये रप्रेजेंट कर रहा है कि int a is equal to 3 by 3, एक 3 by 3 का matrix है सही है, इसके अंदर जो मेरे values हैं, वो समझ लिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 9 तक इसना से मैंने values input लिए हैं, सही हैं, तो इस सूरत में, अब ये वाली जो मेरे location है, वो represent कर रही है, 0, 0, 0, ये 1 जो है, ये मेरी 0, 0, 0 location पर रहा है, सही है, फिर उसके बाद 2 जो है, वो 0, 0, 1 location है, फिर यह 0 1 0 की लोकेशन है बलके नहीं यह इसमें टीन दो ही हो लिए जीरो जीरो 01 और 02 इस तरह से यह बाइनरी नमबर नहीं है यह सरफ लोकेशन की माँ आइडेटिफाई कर रहा है 10 11 12 अब यह क्यों कर रहा हूँ यह भी मैं आपको बता दूँगा क्योंकि जब हम इन्पुट लेंगे नहीं इसके अंदर तो हमें इसकी जरुवत पेशाएगी कि लोकेशन से क्या मुराद है 2 0 2 1 यह बीसी के लिए इनकी लोकेशन आ रही है अब लोकेशन से क्या मुराद है वह यह के बीसी के लिए कर हम लोग इस मैट्रिक्स की बात कर रहे हैं तो हम इसमें इन्पुट लेंगे अब इसमें जो इन्पुट लेने का तरीका है यानि इससे पहले जो हम लोग अरे देख रहे थे न तो अरे के अंदर क्या था कि बीसी के लिए हम लोग इन्पुट लेते थे यूजर से के let's suppose के int a of 2 है तो वो हमें यह बताता था कि अगर आपने इस एरे के इन्पुट लेना है तो आपने लूप यूजर करना पड़ेगा for i is equals to 0 i is less than 2 u और i plus plus और फिर क्योंकि जगह नहीं है तो यहां पे मैं c in a of i करके इस तरह से सही ना यह नहीं मेंज के यह मेरा बंडी है एरे के इंपुट लेने का तरीका जो था सही ना कि हमने लैब भी कल पर फॉर्म की तो अब जब इसकी बात होती है के टूदी आरे के अंदर इंपुट लेना है तो डेफिनिटली हेर इस वन दा फर्स्ट जीरो इस कॉल लाइक रो सही ना यह बीस के लिए रिप्रेजन कर रहा है एक लूप को यानि मीन्स के इस जीरो पॉइंट इस पॉइंट अपुट जो ही रहा है और फिर हमने एक और लूप की ज़ुरूद पेश आएगी यानि मीन्स के इसमें नेस्टेड लूप के दूँग वो मेरा पहला input है सही है तो अब 2D array को जो declare करेंगे वो कुछ इस तरह से करेंगे कि int let's suppose कि मैं b ले रहा हूं 2 by 2 का जरूरी नहीं है square matrix में हो और यह किसी भी form में हो सकता है लेकिन अब इसमें करने के लिए मैं इसमें ले रहा हूं सही है अब जब इसमें मुझे input लेना है तो मैं इसको कुछ इस तरह से लिखूंगा for i is equal to 0 i is less than 2 i plus plus और इसके नीचे मुझे एक और loop लेना पड़ेगा तो that makes a nested for loop for और उसके बाद मुझे variable different लेना है j लेना है j ले लिए j is equal to 0 j is less than equal to j plus plus इस तरह से और जब मैं अब input जो मैं लिखूंगा c in की command लूँगा c in की command जो मैं लूँगा c in आपके array का नाम जो के b है पहला जो square bracket है उसके अंदर value आईगी i की और पिर second जो मेरा square bracket है उसके आईगी value j की इस तरह से so this is the method to take input in the 2D array किसी भी 2D array के अंदर input लेने का ये तरीका होगा अगर यहां पे size 3 होता 3 और 3 होता तो यहां पे loop के अंदर यहां पे 3 और 3 आ जाता let's suppose कि अगर यहां पे 3 है और यहां पे 2 है so the first row is representing the outer loop अगर यहां पे size 3 है तो यहां पे 3 ले ले लेंगे size 4 है यहां पे 4 ले ले लेंगे यहां पर 2 होगा यहां पर 10 है तो यहां पर 10 आएगा ठीक इस तरह से इसकी formatting है to take the input values इसी तरह से input ले रहे हैं इसी तरह से हम लोग output को भी display करेंगे तो इसको मैं जरा read करके बता देता हूँ कि जो values हैं वो कैसे input ली जा रही हैं सही नब आपने initially तोर पर 2D array को declare कर दिया और इसके बाद फिर i की value 0 i is less than 2 condition is 2 condition 2 होने की सूरत में ये program मीचे आएगा जे की loop में अब जे की location जे की value 0 साटी कर देगा 0 को compare करेगा 0 is less than 2 less than 2 condition 2 है तो यहां पे आएगा जब यहां पे आएगा तो आप देखें कि आपके पास जो i की value है पहली value i की जो है यहां पे वो 0 और 0 है तो i की value 0 और j की value 0 तो i की value 0 और j की value 0 में आपने पहला input लेना है first input तो first input is of your two जो आपने two input लिया वो इस location को represent कर रहा है ठीक है once we have taken the input तो यह program दोबारा उपर जाएगा यहां पे j की value में increment होगा j की value हो जाएगी one j की value जब one हो गई तो यहां पे चेक करेगा कि one is less than two condition is true condition के true ने पर program नीचे आजाएगा अब वो आप से जो input लेगा वो लेगा i की value में कोई change नहीं आया i की value में कोई change नहीं आया तो i still 0 और j की value जो है one हो चुकी है तो अब इस particular location पे वो आप से input मांग रहा है और इस location पे आपने उसको 4 की value input दे दी ठीक है next thing के उसके बाद फिर j में increment होगा j की value हो जाएगी 2 2 is less than 2, condition false हो जाएगी condition के false होने पे कभी ये नीचे नहीं आता ये program डायरेक उपर जाता है क्योंकि last time जो outer loop था उसकी condition true थी जब भी जो last time पी condition true हो तो program हमेशा उपर वाली जगा पे जाएगा उपर वाले loop में जाएगा तो उपर जाएगा तो i की value में एक increment करेगा i की पहले value 0 थी उसमें 1 का increment होगा चेक करेगा कि 1 is less than 2, condition is 2 condition 2 होने पे program नीचे आएगा j की value को दुबारा से 0 से reset कर देगा और चेक करेगा कि 0 is less than 2 condition 2 होगी नीचे आएगा अब यहाँ पे i की value जो है वो 1 है सही है और j की value जो है वो 0 है तो इस तरह से 0, 1, 0 की location के उपर यहाँ तरह से मैंने यह 1 input दिया तो यह 1 input इस particular location पे लेगा फिर j में increment करेगा j की value 1 हो जाएगी condition 2 हो जाएगी तो इसका मतलब यह होगा कि अब जो next input वो ले रहा है वो ले रहा है 1 और 1 location के उपर ठीक है तो यह मेरा आखरी जो 5 input है वो आ जाएगा फिर j की value 2 हो जाएगी condition false हो जाएगी उपर जाएगा i के अंदर increment करेगा i की value 2 हो जाएगी तो यह condition false हो जाएगी तो जैसी outer loop की condition false होती है तो overall जो उसमें inner loop होता है वो सब false होता हुआ प्रोगैम लीचे की तरफ चला जाता है तो इस तरह से यानि means के इन 4 locations के उपर आप नेंगे 4 values यूजर से input नी है यह चीज़ समझ में आई जी कुछ पूछने attendance जो है वो form पे mark होगी तो यहाँ पे present लिखनी की भी जरूरत नहीं है तो attendance जो है form पे mark कर लेंगे इसकी recording ज़रूर र्याद से दुबारा देख लिएगा ताके आपको अगर जिनको concept अगर अबी भी clear नहीं हुआ तो एक दफर फिर देखेंगे तो शायद क्लियर हो जाएगा, ठीग है If this thing is cleared, then I am going back towards the lecture slide के like the 2D array layout 2D and multi-dimensional arrays are stored in the memory as a single dimensional array because के जो हमारी memory होती है, वो linearly designed है सही न, memory के अंदर ये option नहीं होता के आप इसको 2D way में design कर लें For example के, अगर वहीं पे मैं यहीं पे draw करता हूँ के, let's suppose के this is my memory इसमें ये नहीं है के एक point पे, ये नहीं साँ, ये memory जो होती है न, हमारी एक, इसके slots होती है अगर आपने integer value declare की है तो इसका मतलब पर ये जो space है न, ये 4 byte reserve करेगी ये 4 byte reserve करेगी अगर आपने यहाँ पे short लिया होता है, तो 2 bytes reserve कर रही होती है अगर आपने character लिया होता है, तो 1 byte reserve कर रही होती है ये बात मैं आपको शुरू के lectures में explain कर चुका हूँ तो let's suppose कि मेरी memory है, तो इसके अंदर जो values save होंगी वो कुछ इस तरह से ये नहीं होगा कि values जो हैं वो यहाँ पे इसी line में 2 save हो रहा है और इसके साथ दूसरी जो हमारी value है 4 तो 4 यहाँ पे save हो रहा है सही न, ऐसा नहीं होता है memory के अंदर जब भी value save होती है एक line में एक ही memory save हो रही होगी, याई means कि 2 पहले save हो गया, फिर 4 save हो गया, फिर 1 यहाँ पे 1 बन आ जाएगा और यहाँ पे 5 आ जाएगा तो memory जो है वो, जो computer का hardware है वो इसको ऐसे linear दोर पर ही data को save करता है, ठीक है इसका particular एक address होता है, जो कि हमने all by reference के अंदर देखा था कि हमने address प्रिंट कराना है, m% का sign लगा कि आप address प्रिंट करवा सकते हैं, ठीक है तो इसना से कि memory के अंदर जो है, value जो है, वो linear way में ही save हो रही है तो अगर यहाँ पे आप आप जाके देखें, कि यह यह represent कर रहा है, कि row 1 के अंदर जो data है, वो यह save हो है, row 0 का, फिर row 1 का, row 2 का, सही ना रोस कर से क्या मुराद है, वो ही जो मैंने आपको यहाँ पे draw करके दिखाई थी, इस particular sense में, कि यह आपकी row 1 है, row 2 है, row 3 है, सही ना तो यह जो data, इस format में जो आपको नजर आ रहा है, यह basically memory के अंदर, एक sequential line के अंदर data जो होता है, वो save हो रहा होता है और जो इसकी पहचान होती है, वो basic के लिए जो आपके square brackets होते हैं, यह आपको बता रहे होते हैं, यह जीरो का मतलब, यह user के point of view से row 1 होगी, लेकिन back end पे वो row 0 है, यह means कि हमारे 3 by 3 का matrix है, लेकिन जो इस form में show हो रहा है, वो यह show कर रहा है, कि zero location की row, फिर first location की row, and second location की row, यह चीज़ अगर समझ में आ गई तो then let's go further, next slide, अच्छ, कोई question तो नहीं है, अवाज किसी की नहीं आ ली है, अगर आवाज किसी की नहीं आ ली है, उसका मतलब मैं यह समझूँगा कि सब कुछ समझ में आ रहा है, 2D array के अंदर भी हम default values को input ले सकते हैं, सही ना, default values को input ले सकते हैं, इस portion को भी मैं बाद में explain करूँगा कि इसमें जो मैं months के नाम input ले रहा हूँ, अभी चुंकि हम लोग integers के अंदर बात कर रहे हैं, तो अभी integers तक ही रहेंगे, ठीक है, अच्छा, जिस तरह एक, इसको मैं delete कर रहा हूँ, पूरे paint का जो explanation जो मैंने भी है, अच्छा, default values जिसना एक 1D array के अंदर मैंने आपको बताया था कि 1D के अंदर जब हम default values input लेते हैं, imta of size 5 ले लेता हूँ, is equals to, एक हमारे पास normal जो parenthesis जिसना program start करते हैं, वो लिया जाता है, और यहाँ पे 10, 20, 30, 40, 50, curly bracket close, और semi-column, तो basically this is the way to take the default values input in the 1D array, सही है न, अगर आपने 2D array के अंदर default values input लेनी है न, तो उसके अंदर तरीका कुछ ही होगा, कि basically यह first वाला जो है आपको रो को represent कर रहा है, कितनी rows हैं, सही न, और समें कितने columns हैं, तो basically this is representing, यह basically एक line में लिखा जाता है, लेकिन यहाँ पे explain करने के लिए मैंने आपको multiple lines के अंदर यह लिखा है, इस तरह से भी आप लिखेंगे न, तो it is acceptable, क्योंकि changing line is not the error in the C++ compilers, तो यहाँ पे आपको यह चीज रिप्रेजन कर रहा है, कि अगर आपने 2x3 का 2D array create किया है, और इसमें default values आपने input लेनी हैं, तो एक curly bracket open होगा, एक curly bracket close होगा, with semicolumn, यह तो आपका 1D में भी था, लेकिन 2D के अंदर आप खुसूसियत यह आ गई कि जब आपने बताया कि आपको बस 2x3 है, इसका मतलब है, इसके अंदर 2 sets बनेंगे, 2 is representing 2 sets, यहनि set 1 is this one, and set 2 is this one, सही ना, और हर set में जो quantity है, वो आपने बता दी, जो column के अंदर आपने quantity बतानी है, विचिस 3, तो हर set में 3, 3 के values जो हैं, वो आप इसमें default values input दे सकते हैं, सही ना, इसको भी मैं लिखके दिखा देता हूँ, यहाँ पर अगर लिखेंगे, वो को जिसनों से लिखा जाएगा, कि int b of 2 by 3, तो इसमें एक, यह curly bracket open होगा, सही है, फिर उसके बाद फिर एक और curly bracket open होगा, जो कि पहले set को represent कर रहा है, सही ना, पहला set में कहा एगा है कि 1, 2, 3, और इसके बाद यह set जो का close हो जाएगा, इसके बाद फिर यहाँ पर कॉमा आएगा, जो पहला set close हो जाएगा, उसके बाद एक कॉमा आएगा, और इसके बाद फिर आप दूसरा set इसमें लिखेंगे, 4, 5, 6, कर ली bracket close, यानि मीज के हमारे दो sets complete हो गए, इसके बाद फिर हमारा यानि मीज के default values input लेनी तक हो complete हो गए, so this is the way to take input in the 2D array, सही न, इसको मैं दुबारा से एक और example लिख लेता हूँ, with different size ताके आपको इस चीज़ता idea रहे कि आपने जूसमें default values declare करनी है, वो कैसे declare करनी है, let's suppose I am going to take 3 और यहाँ पर ले लेता हूँ, 4 ले लेता हूँ, so this is showing के अब मेरे पास total 3 sets हैं, और हर set के अंदर जो default values हैं, वो 4 हैं, सही न, इस तना सही या न, इसकी curly bracket open, और 4 values input लेनी हैं तो 1,2,3,4, यह set close होगिया, कॉमा आएगा, फिर curly bracket open, फिर 5,6,7,8, फिर curly bracket close, फिर कॉमा आएगा, फिर 9,10,11,12, और curly bracket close, फिर curly bracket close, और यह semi-12, इस तरह सही यह means के, आपने default values जो हैं, वो user से input लेनी हैं, इस में कोई क्यूरी हैं, ओके, so make sure के यह चीज़ आपको अच्छी ता है, याद होनी चाहिए समझ लें, इस से भी जब मैं आगे फॉर्दर जो quiz लूँगा, तो उसका एक सवाल इसमें से निकल सकता है, सही है ना, यानि मेंस के, अगर मैंने यह बता दिया के जी, this is an error, सही है, यह गहरे है, सही है, और इसका आपने मुझे correct format बताना है, सही है ना, अकसर लोग यह गल्ती कर जाते हैं, कि वो, कैसे समझते हैं, कि basically, three sets हैं और हट set जो two size काई सही हैं, तो make sure कि गल्ती ना करियेगा, यानि मेंस के, अगर यह three either हो, और यह two either हो, तो इसका मतलब होगा के, total आपने three sets बनाने हैं, और हर set जो होगा, उसकी quantity जोगी और two to three होगी, so make sure you remember this thing, this is not mentioned, I think, in my particular slides, so make sure you have, either you have to read from the book, और remember this thing, सही है ना, second thing is about the characters, means के, we will, the next chapter, जो next chapter है हमारा, वो character array का है, सही ना, अभी तक हमने characters में ऐससाच कुछ काम किया नहीं है, सबाए के, do you want to continue, press Y, or N कर के, साथ से हमने लिखा है, इसके लावा हमने को यूशनी किया, अगर हमने पूरा नाम एक input लेना हो, तो वो हम character के थूली लेते हैं, हम character array के थूली लेते हैं, सही ना, यहाँ पर आप देखिए कि मैंने क्या किया, कि यहाँ पर जो raw का, square bracket था, उसमें मैंने कोई value mention नहीं की, और यहाँ पर मैंने, जो column का bracket है, उसमें मैंने कुछ value mention की है, सही ना, तो इसमें basically कुछ यह बताने की, कुछ यहाँ पर सरफ यह explain कर रहा हूँ, कि इसमें as many as I can take the values as input, सही है, और हर value की जो maximum length है, वो 14 character की होगी, सही ना, यानि से ना, शुरू में मैंने लिखा हुआ है कि invalid month, और उसके बाद पर मैंने January, फर्वरी, फर्वरी, फिर मार्च, प्रेपरल, तो यह जितने भी जो मैंने words हैं, तक्रीबंद की कितने होगा है, total 13 words लिखे हैं मैं, सही ना, including invalid month, जन्वरी तो December तो 12 होगा है, और एक invalid के नाम से लिया, total 13, तो अगर यहाँ पर मैं इस bracket में 13 लिख दूँ, तो इट विल बी okay, सही है, ना लिखूँ, इट विल बी also acceptable, वो फिर मैं हम लोग बाद में डिस्टोश करेंगे, और each word, each word विल बी not more than 14 characters, इन अगर 14 characters से ज्यादा है, तो वो logical error होगा, वो syntax से semantic error में नहीं आएगा, यानि वी means कि वो वर्ड पूरा प्रिंट नहीं करेगा, अगर यहाँ पर let's suppose कि size में 2 कर दूँ, तो सिर्फ शुरू के दो characters को accept करेगा, बाकी characters को accept नहीं करेगा, सही है ना, तो इस तरह से यह चीज है, तो we will going to study later, और why I write down here invalid month, वो भी मैं इस वज़े से लिया है, कि array के अंदर जो पहली location होती है, वो zero की होती है, सही है ना, तो अगर मैं जब मैं प्रेंट कर रहा हूं और मैं लिखों कि मुझे first location का data चाहिए, तो first location पे मेरे पास पहला month January को होता है, तो उसको one करने के लिए मैंने January को second location पे लिखा, सही ना, so this is the way, और जो zero month क्यों होगा, वो बैसे करी invalid month के ओपर count कर रहा है, तो इस वैसे कि default values जो हैं, वो character के अंदर को जिसना से लिखी जा रही है, come towards a complete comprehensive program, the most common example is the matrix की, इसमें example दी जाती है, सही ना, सही है, उसका मैं addition जो है, वो करके दिखा रहा हूँ, सही ना, इसका subtraction भी असान होता है, लेकिन multiplication का procedure डिफरेंट होता है, matrices में, सही ना, उस शाइर आपने पौड़ा होगा, मुझे नी पता कि इसमें basic mathematics में पर उने cover किया है, जानी, तो अगर, ऐसे भी आपने intermediate या metric matrix ही की होंगे, तो इसमें क्या है कि मैंने दो matrices हैं मेरे पास, उनको मुझे add करना है, तो add करने से पहले definitely मुझे इन दोनों matrices में values input लेनी हैं सही ना, ये code मैंने अलड़ी class शुरू होने से पहले का बनाया, तो इसका जो output है, वो किसना से आ रहा है, सबसे पहले हूं से ये पूछ रहे हैं कि प्लीज एंटर मैंटर्स वन वैल्यू, अलड़ी आई, मेड टू बाई टू तो उसका मतलब है, मैक्सिमम मेरे पास फोर वैल्यूस इंपुट आएंगी सही ना, तो 1, 2, 3, and 4, ये मैंने अपने पहले मैटर्स की वैल्यूस जो है, वो यूजर से इंपुट ले दी, ठीक है, उसके बाद मुझे बोल रहा है कि सेकंड मैटर्स की वैल्यूस इंपुट दो, तो जब मैंने दी 4, 5, 6, 7, and 8, इसरह से मैंने वैल्यूस इंपुट दी, तो उसने मुझे बता दिया कि सम आप दे टू मैटर्स इंपुट लिया था, वो एड़ हुआ, आपके सेकंड मैटर्स की पहली वैल्यूस है, पहला हुआ है, and it gives me the answer 6, फिर सेकंड वैल्यूस जो मेरी 2 थी, वो एड़ हुआ हुआ ही 6 है, इड़ गिवस में 8, and so on, जो मेरी लाखरी वैल्यूस थी 4, and 8, it will be add, and it gives me the 12, so I convert this input values into the mattress form, आप ये कैसे perform हुआ, इसको मैंने आपको थोड़ा से explain तो कर दिया है, तो इसको two columns मैंने इसको declaration कर दी, सभी है, अब चुँके मैं 2D में काम कर रहा हूँ तो मुझे दो loops की ज़रूरत पढ़ेगी, यह नि निस्टेट for loop की ज़रूरत पढ़ेगी, तो इस विए से मुझे i और j को declare करना है, सभी है, एक loop से मैं नहीं ले सकता, और अगर नेस्टेट लूब में मैंने एक variable लिया तो भी वो error प्रोड्यूस कर देगा, सभी है ना, इनमीज का logical error आएगा, तो मुझे दो variables normally चाहिए चाहिए, जो के मेरे values को input ले सकें, यह चीज मैंने अलड़ी आपको paint पे थोड़ी सी example की तॉर पर करके दिखा दी थी, कि अगर यह 2 by 2 का mattress है, तो आपने 0 से लेके less than 2, 0 से लेके less than 2 के दो loops, नेस्ट लूप चलाने, आपने 00 location पे पेरी value input ली, 01 फिर 10 फिर 11 location पे input ले दिया, इसी तरह फिर mattress 2 के अंदर आपने user से input ले दिया, अब आप जब इन दोनों का sum calculate करने जाएंगे, तो again आपको यहां पे nested loop की ही जरूरत पड़ेगी, तो अगर आपने कोई भी काम इसमें perform करना है, तो आपको 2D array की जरूरत पड़ेगी, तो अब इसमें क्या ह हो रहा है, यह simple आपने वह 0 से लेके less than 2, 0 से लेके less than 2 के दो loop लिये, सही है, first matrix जो था, उसकी 00 location को आपने add करवा दिया, second matrix की 00 location से, सही है, यह means क्या होगा, कि first time जब I की value 0 होगी, जे की value 0 होगी, तो असका मतलना है, पहली value, फिर उसी time पर matrix 2 की 0 location पर और जे की 0 location पर जो पहली value होगी, वह आपस में add होके, third matrix की 0 location, 00 location के पर वह सेव हो जाएगी, और हम उसको वहीं पर ही, इस value को प्रिंट करवाए रहे हैं, slash टी ताकि tab का spacing आ जाए सही है, जे loop कहनी है, चूंकि हमें 2 by 2 की format data को print करना है, तो इस वह से हमने क्या किया कि जब यह loop एक दफाए complete execute हो गया, दोबारा उपर जाने से पहले line चेंज करा दी हैं, यह चीज हमने उसमें भी कर चुके हैं, वैसे जब हमने nested loop कर रहे थे, तो हमने एक जो square matrix वगरा जी generate कर रहे थे थी, उसमें यह जो handle है, यह basically यह काम कर रहा है कि जो आपका output आया था, I think I deleted, यह जो आपका output आया कैनी means के, J का loop जो है, यह जब J की value 0 थी, तो यह वाला inner loop calculate हुआ, उसने आपको calculate करके 2 दे दिया, पर J की value जब 1 हुई, उसने 3 calculate करके दे दिया, जब J की value 2 हुई, loop false हो गया, end line एंडल पे गया, जिसकी वैसे यह यहां पर line change हुई, उपर गया, I की value मे increment किया, फिर J का loop जबाई से रिसेट हुआ, 4, 5 को print किया, फिर condition false हो गया, फिर condition false हो गया, इसना से यह program जो है, वो complete हो गया, सही है, इसमें कोई query, कोई question, okay, सही है, तो अगर इसको आपने subtract करना हो values को सही है, तो simple यहां पर plus की जगा minus का sign आ जाएगा, लेकिन multiplication ऐसा नहीं होता, सही है, multiplication का code जरा सा landy है, सही है, तो multiplication में आपने यह देखना होगा, कि जो आपका दो, जो वो matrices हैं, दोनों equal होने चाहिए, उसमें first matrix में जो column है, वो second matrix के, नहीं, first matrix का जो row है, वो second matrix के column की equivalent होगा, तो matrix multiplication हो सकती है, ठीक है, तो उस चीज़ को हम लोग फिर बात में देखेंगे, इतना ज्यादा deep complex मिन जा रहे हैं, फिर इसमें 3D array भी exist करता है, सही है, 3D array is not the part of your program, so 3D array का, सिरफ में यह आपर एक intro दे रहा हूँ सही न, ताकि आपको उसका idea होना चाहिए, 3D array के अंदर भी, यह नहीं, जब हमारे पास कुछ complex data आ जाते हैं, तो उसका हम matrix form में input लेते हैं, उसमें calculation गारा perform कर रहे हों, ठीक है, तो इस चीज़ का भी आपके पास idea होना चाह आप input लेंगे, तो आपको 3 consecutive fall loops लेने पढ़ेंगे, तो इसमें फिर I, J, K, तीन loop आजाएंगे, इसमें input लेने चाहिए, तो इस तरह से, जिस तरह यह array बढ़ता चला जाएगा, 4D, 5D, 6D तक जा सकता है, सही है, तो उस तरह आपको loop increase करने पढ़ेंगे, और से फिर आपकी definitely the complexity of the program will be increasing, so through this particular program, we just focus on the 1D and the 2D array, so इसकी आपने खुद से practice करनी है, सही है, इसको अगर let's suppose कि यहापे मैं अगर 3 लिखता हूँ, सही है, addition के लिए जरूरी यह होता है कि दोनों matrices के size सेम होने चाहिए, सही है, तो अगर यह 3 by 2 है, तो इसका भी size जो है, वो 3 by 2 ही होना चाह सही है, और जिसका output आएगा, वो भी 3 by 2 की form में आएगा, सही है, तो यह यहाँ पे इस तरह से, सही है, और फिर होगा क्या है कि यहाँ पे 3 आजाएगा, और यहाँ पे 3 आजाएगा, और यहाँ पे जो output जो generate हो रहा है, यहाँ पे 3 आजाएगा, तो इस तरह से यहाँ पे 3x2 का जो मैट्रिस है वो create हो जाएगा सही ना इसको आप execute करके रन करके किसको किसी खुद से आप practice कर लिएगा सही ना अभी में इसकी practice नहीं करवा रहा अभी में अभी में अभी में बात कर रहा हूं कि अब तक जो हमने इंटीजर में काम किया यहाला topic जो है वो complete हो गया सही ना थोड़ा सा में पस time बाकी है फिर next week हमारी class भी मिस हो जाएगी तो उस वज़े से फिर मैं चारों के थोड़ा सा character array को भी देख लिए हैं सही ना ताकि आपको उसका concept हो कि उसके बाद जब यीद के बाद जो मरी class होगी तो उसके इंदर इसको बहुत बहुत से revise भी कर देख लिए है तो अगर इसमें integer array और यह 2D array is clear then we are I am going towards the next lecture अच्छा जो character array है सही है ना इसको strings भी का आ जाता है सही है strings एक और एक special data type है जो कि हम लोग C++ में use करते हैं to take the name as input सही ना अब तक जो हमने जितनी भी जो programming की सही ना उसमें हमने ज्यादा तर उसको integers में देखा सही ना इंटीजर में देखा या floating values में देखा calculation way में देखा अभी तक हमने कोई नाम वगरा input लेना या कोई word को search करना word की sorting करना word से related जो चीज़ें वो अभी हमने कोई इतनी खास perform नहीं की तो वो चीज़ जो है वो basically we are going to do with a character array और character array में क्या है कि it's the same as the integer array लेकिन इसमें जो input and output की तरीके हैं वो थोड़ से different हैं सही ना एक तो वही कि जब आप इसको declare करेंगे character array को इसको ch, ar और str 100 करेंगे सही ना इस पर explain करने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहूंगा कि going towards the dev compiler एक example दे रहा हूं यहाँ पर कि यहाँ पर मैं program type करता हूं character एक एक मैंने variable लिखेर किया और मैंने लिखा cout enter your name definitely input हम scene से लेते होते हैं तो scene लिखूंगा और उस variable के नाम लिख दूँगा जो मैंने उपर declare किया और लिख दूँगा cout hello लिख दूँगा एक constant value लिखी उसके साथ a लिख दिया से जो जिसके इंदर मैंने कि नहीं मैं कि इस program में क्या कर रहा हूं कि मैं कह रहा हूं कि आप अपना नाम इंटर करें और उसके जवाब में आ रहा है कि hello वही नाम जो होगा जो आपने नाम लिखा होगा तो वह प्रेंट हो जाए सही है ना इसको सेफ करता हूं compile करके रिख लोग कोई error कोई warning नहीं है सही है program सही है और जब मैं इसको run कर आ रहा हूं यह पुछ रहा है enter your name सही ना let's suppose my name is wasim so i am going to write my name is wasim so अब देखें output के अंदर देखें output में उसने क्या किया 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 hello w सही है ना यानि मेरा पूरा नाम जो है उसने print नहीं किया सिर्फ w को print क्यों कि मैंने आपको शुरू में बता चुका हूं कि character जो है character से जो आप variable में जो value आप input लेते हो तो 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 सिर्फ एक single character को अपने पास hold करता है rest of the asim के variables को या alphabet को उसने अपने पास hold नहीं किया सही ना उसको discard कर दी है क्योंकि उसके पास जो capacity है store करने की अपने पास तो सिर्फ एक character की है सही ना तो जो भी आप first character देंगे उसको अपने पास hold कर लेगा बाकी सब को निगले कर देगा तो इस वजह से हमें जो character array की ज़रूरत पड़ती है ताकि अगर मुझे अपना complete name input लेना है सही ना तो यहाँ पे चले में उसको भी करके दिखा देता हूं कि अगर आपने complete name मेरा for example की five alphabets में आ जाता है तो for the safe side में सब मैं six ले लेता हूं कि मैंने six का array यानि now this is it's become a character array सही ना character array मैंने ले लिया इसको मैं अब compile and run इक साथ ही कर देता हूं और फिर अब मैं w asim लिखता हूं तो इसने इस time अब मेरा complete name है वो इसने मुझे show कर दिया से hello wasim कर ठीक है तो इस तरह से अपना जो नाम में display कर वा सकता हूं इसमें एक और बात note करें जो most important बात किये है कि जब मैंने इसको character के अंदर convert कर दिया सही ना तो मैंने आपको बताया था integer array में जब भी int हो और इसना से लिखा वा हो तो आप जब input लेंगे input लेने से पहले आपको loop की जरूरत पड़ती है ठीक है लेकिन जो character array है उसके अंदर हमें loop की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप एक single नाम इसना से input ले रहे हैं तो आपको loop की जरूरत नहीं पड़ेगी खुद बाखुद यह जो a है यह calculate कर लेगा और एक और बाहर नोट करें कि इसके आगे मैंने कोई round brackets नहीं लगाए input लेते वे जबके integer के अंदर मैं यहाँ पे i ले रहा था और loop के थूरू ले रहा था अब चुँके मैं महाँ पे loop के थूरू input ले रहा था तो मुझे वो variable लिखना जरूरी था कि मुझे location बतानी है लेकिन जब हम character array में बात करते हैं तो character array जब आपने उपर declare कर दिया तो input लेते वक्त आपको बतानी की जरूरत नहीं पड़ेगी कि वो खुद बाफुद W को एक zero location पे A को one location पे और M को four location पे वो खुद बाफुद सेफ करता चला जाएगा ठीक है और इसी तरह जब मैं उस चीज को print करा रहा हूं तो मुझे सिरफ यहां पे जो A लिखा हुआ है As it is मैं A लिखूँगा इसके आगे मैं square bracket नहीं लगाऊंगा अगर मैं square bracket लगाऊंगा तो भी इसमें C में आपके example मैं perform के दिखा देता हूं तो इसमें मुझे जरूरत नहीं पड़ेगी loop की कि मैं loop के थूरूस को output कराऊं तो इस तरह से integer array और character array में यह major difference है Let's suppose के output के अंदर मैं क्या करता हूं कि मैं आप आई तो लिखनी सकता क्यूंकि आई जो है वो क्या कहते है Bluetooth मैं लेनी रहा अगर मैं direct यहां पर let's suppose के मैं four लिख देता हूं सही ना मैंने लिख दिया four के नहीं मेरा नाम five characters पर रहे नहीं के मेरा नाम five characters पर है तो a of five करके यह चीज मुझे show करें सही ना जब मैं इसको run and compile करता हूं और मैं अपना नाम यहां पर input देता हूं तो उसने मुझे यहां पर hello लिखा और आगे कुछ भी print नहीं किया सही है कुछ भी print नहीं किया इसकी वज़ा यह है कि मैंने क्या किया कि मैंने fifth location को मैंने print करवाया है तो यह ना fifth location को print करवाया fifth location से मुराद के यह जो w है यह मेरा zero location पर है यह मेरा जो m है वो fourth location पर है इसका मतलब है fifth location is empty यह तो garbage भी print हो सकता था कोई random value print हो सकती थी या फिर empty इसमर प्रिंट हो गया तो means के there will be no any character existing at that particular location से ना तो मेरे जो character है जो अगर मुझे flat suppose केगा मैं आप यह 4 लिखूँगा तो यह मुझे m की value देदेगा यह नहीं सरफ m print करेगा यह देखें अब इसने कह लिखा hello m यह वाला m क्यूँ क्यूंकि यह मैंने 4 लिखा है 4 का मतलब यह है कि यह w जो है 0 और यह a जो है 1 यह s 2 यह 3 और m 4 तो यह 4 location पे जो मेरे पास value है वह print करके देदेगा तो अगर आपने यहां पे square bracket लगा दिये सभी ना अगर आपने यहां पे input के time पे square bracket लगा दिये अगर आपने इस तरह से value आपसे input लेगा और अगर आपने इस तरह से output में लिख दिया तो यह 4 location की value जो है वह सरफ print करेगा और अगर आपने सरफ array का नाम लिखा तो फिर complete जो array में आपने data input लिया है वह print करेगा सही है यह concept clear होना चाहिए otherwise इसमें error के chances हो सकते हैं और हमेशा यह याद रखिए का अगर मैंने इसका size 6 declare किया तो 6 से कम character मुझे देने हैं अगर 6 character से ज्यादा का कोई मैं data दूंगा तो उसको accept नहीं करेगा और accept करेगा भी तो अभी the garbage values accept करेगा now come back towards the lecture slide जी हाँ वो लिख सकते हैं लिख सकते हैं यह मैंने यहाँ पर for the safe side 6 लिखा है यहाँ पर मैं 5 भी लिख सकता हूँ सभी है सभी है यह नहीं array के अंदर आपने हमेशा यह ध्यान रखना है कि कि जो यहाँ पर आप size दे ना वो अगर आप ज्यादा भी दे दें तो कोई फर्क नहीं पड़ता सभी ना integer में यह था कि अगर हमने 10 values input लेनी थी ना तो हमें यहाँ पर size 10 देना जरूरी है और वो fix size हो जाता है कि उसमें 10 values आपने input लेनी है यहाँ पर मैं अगर 1000 भी लिख दू ना तो भी उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर मैंने इसका मतलब यह है कि मैं 1000 characters या उससे कम की values input ले सकता हूँ लेकिन definitely यह चीज़ समझ में आकर लेकिन make sure के कोशिश करनी चाहिए कि जितना आपका input है न उससे approximately उसका size जो हो दें ज्यादा size देना भी सही नहीं है क्योंकि की space जो consume कर लेता है ओके अच्छा फिर यहाँ पर थोड़ सा अब आपको इसका concept देना है character array का character array में जो एक loop का इस्तमाल नहीं है न तो कुछ इस वज़े से नहीं है कि इस तरह आपने इसने character string के नाम से hundred of size of hundred आपने create किया तो इसमें यह बता रहा है कि a string is a sequence of character terminated by the null character null character से मुराद यह कि जब आप कोई भी नाम input देते हैं न तो in the end वो एक null character का sign होता है backslash zero backslash zero जो है वो यह बताता है कि आपने जो input है वो आपका complete हो गया है यह नहीं इसको मैं कुछ इसे paint पे explain कर रहा हूँ sorry integer नहीं corrected तो जो मैं input ले रहा हूँ न इसमें तो इसमें यह हो रहा है कि जब मैंने input लिया इसमें मैंने w लिया उसके बाद फिर मैंने a लिया s लिया i लिया और m लिया यह बजाहर मेरे पास जो हैं वो five characters हैं सही हैं लेकिन यह actually basically जो जब मैं enter की key press करता हूँ जैसी मैंने enter press किया तो इसका मतलब में मेरा input लेना का जो process था complete हो गया तो वो आपके array के अंदर ही एक back slash zero के नाम से भी एक null character जो है न उसको add on कर देता है और character हमेशन एक single course के अंदर save हो रहे होते हैं इस तरह सही है two location पे मौझूद होगा यह three यह four और यह जो null character है यह भी memory के अंदर space लेगा तो इसी वजह से जो मैंने उपर आपको शुरू में जो मैंने six लिखा था वो safe side लिखा था कि एक मैंने extra space इसमें दे दी थी सही ना तो character variable जब भी आप declare declare कराएं let's suppose कि अगर बी लेता हूं declare कराएं तो at least के जो भी आपने input लेना है उससे एक space ज्यादा करके declare करवाएं सही ना विखे कर आप इसको count करें कि one two three four five six तो इस वजह से यहां पे six की space होनी चाहिए ताके यह मेरा जो complete name है वो memory के अंदर save हो सकी है तो यह जो last character है that's called null character और यह null character आपको यह बताता है कि आपने जो alphabets जो आपने user से input ली है वो इस point पे आके complete हो गए इसलिए जब वो आपका कहनी जो आपको output display करवा रहा था program के अंदर इस particular point पे सा a लिख आ है तो यह उस वक तक read करता चला जाएगा जब तक कि इसको यह null character नहीं मिल जाता है और कि null character कब add होता है जब आप scene में जब नाम input ले रहे हैं तो जैसे आपने enter की की computer से press की तो इसको automatically add कर देता है into your array अच्छा अगर आपने इसना से कोई more than one word एक साथ input ले रहे हैं तो वो खुद बखुद add कर देता है लेकिन अगर आपने default values दी है तो उसमें आपको इसना से backslash zero खुद से add करना पड़ता है विच मीन्स के यहां पे अगर आप देखें अगर यहां पे example यह लिए के जो hello का जो word है is a character of is an array of six characters not five यही means के hello का word अगर आपने user से input लेना है तो आपको minimum six character की range declare करना जरूरी है सही है अच्छा फिर इसमें जो input लेने के तरीके हैं वो कुछ इस तरह से default input की बात कर रहा हूं सही ना default input पे आके मैं मैं आज का time अभी है कुछ minute है सही है कोई query होगी तो फिर उसको पर discuss कर लेंगे सही हैं अगर आपने default values देनी हैं अपने string के अंदर सही है ना तो वो कुछ इस तरह से आप दे देंगे के paint में करके बताता हूं वो एक तो int क्याज़ पढ़ गई है character name of अच्छा अगर मैं इनको empty छोड़ दूँ तो भी सही है जब default values लेने की बात आती है तो इसको मैं empty छोड़ सकता हूं सही ना और यह अगेन I am talking about 1D character array यह 1D character array है इसमें 2D भी create होगा वो कि नहीं हम बाद में लिखेंगे तो इसमें वही के curly bracket open और let's suppose कि मैं इसमें अपना वही नाम अगर मैं safe करना चाह रहा हूं तो मैं कुछ इसना से दूँगा कि अगर मैंने capital में दिया तो capital में accept करेगा, small में देगा तो small में print करेगा फिर a with single quotes अगर हम character में integer में input लेते हैं तो quotation हमें लगाने की जुरूर नहीं क्योंकि so-called it's representing a constant value okay this is the way of giving the constant input जैनी means के name के नाम चाह कर मैंने character है रहे create किया तो वो मैं इस तरह से नाम input दूँगा के आखर में backslash 0 जरूर लगाँगा ताकि यह पता चल जाए कि यहां पे मेरा stringer complete हो गया emission null character आखर में एड़ोगा जितने भी इसमें input देना चाहें देदे तो अगर मैंने गर अगर अपना पूरा नाम देना है default input की बात करो अच्छा इसमें दूसरा तरीका जो default values input देने का है वो जिस तरह से है के आप character name to brackets और यहां पे ना double quotes double quotes में अगर एक से ज्यादा character जब आप लेते हैं ना तो हमेशा आपको double quotes लेना है इस तरह से आप लिख सकते हैं अब यहां पे देखें कि यहां पे मैंने जो नाम input लिया तो उसमें W, A, S, I, M एक साथ है, double quotes है semi-colon है और यहां पे curly brackets नहीं हैं सही है दोनों तरीके correct हैं यहां दोनों तरीकों से आप जो हैं वो default values जो हैं वो दे सकते हैं जब आप character by character values input लेंगे तो उसमें null character एड़ करना ज़रूरी है curly brackets लगाने ज़रूरी है लेकिन अगर आप एक पूरा word ठीकते हैं तो उसमें सरफ double quotes लगाएंगे semi-colon लगाएंगे इसमें curly brackets लगाने की ज़रूरत नहीं है और अगर आप cout में cout लिखेंगे name तो भी वसीम प्रिंट कर देगा name to लिखेंगे तो भी वसीम प्रिंट कर देगा इसमें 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 input लेने का तरीका जो के उससे different है इसमें इसमें वही के अगर आप यह चाहते हैं कि इसकी length fix करना चाहते हैं तो यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि आप इसकी length को मैं fix कर दूं तो आप यहाँ पर direct 6 लिख देंगे तो अब यह हो जाएगा कि not more than six character will become सही न अगर इसको open छोड़ देते हैं तो उसमें as many as character you can add लेकिन अगर आपने यहाँ पर size 6 दे दिया तो इसका मतलब है कि maximum six character including the null character तो null character जो है वो भी memory में space लेता है उस बड़ से आपको जब size declare करेंगे इसके अंदर तो एक extra character आपने ज़रूर देना है अगर आप यहाँ पर 10 दे दे तो भी save है यादि minimum six और maximum as much as you can और it will automatically stop to read after the null character तो इसके इसकी declaration है वो work करती है character array में अच्छा फिर उसके बाद यह इसमें एक और जो चीज लिखी हुई है वो कुछ यह कि अगर आप यहाँ पर size 5 mention करते हैं तो वो basically एक character तो होंगे लेकिन वो array की sequence नहीं होगी क्योंकि आपने उसके लिए null character के लिए आखर में space नहीं छोड़ी है सही ना तो उसके अंदर यह बड़ी बात important है कि this is not a string but an array of character with size 5 सही ना यहाँ पर यह जो चीज रिप्रेजेंट करेंगी सही है कि अगर आपने यहाँ पर 5 को शो कर दिया program के अंदर ठीक है in string 2 a null character is automatically added to the end of the sequence to make it size 6 सही ना यह जो second string की बात कर रहा है कि जब हम entered ही प्रेस करते हैं तो null character को वो खुद बखुद add कर देता है इस तरह से अगर आपने इस तरह से declare किया इसके आगे null character को add नहीं किया सही है तो यह एक character तो है लेकिन एक string नहीं है सही ना क्योंकि इसके अंदर आपने इसको complete नहीं किया है सही ना तो इस वैसे इसको string की category की हैसियत हासल नहीं है एक complete program है इसका इस लेक्सिस राइट को भी अभी मैं upload कर देता हूँ इसके आप practice जरूर कर लिएगा ठीक है यहां पर मैं stop कर देता हूँ फिला लेकिन कोशिश करें कि इसकी ना खुछ से practice कर लें इस particular program में आप देखें मैं थोड़ा सा minor सा review करा रहा हूँ कि यह program क्या कर रहा है कि जो आपके inputs हैं सही है ना यानि means के आपके alphabet हैं सही ना तो इसको एक sequence में capital a से small a और small a यहां पर है तो हमारे पास total जो alphabet होते हैं 26 होते हैं सही हैं तो यहां पर जो मैंने initial declaration की character lower alphabet lower upper alphabet lower 27 27 की इसी वज़े से की कि आखर में एक नल character के लिए मुझे space चाहिए तो हमेशा अगर आपको confirm हो कि आपके total कितने characters आ रहे हैं तो उसमें से एक space ज्यादा देके उसको आपने declare करवाना है ठीक है फिर जब आप loop चलाएंगे तो make sure कि loop भी आपके character type ही होना चाहिए याई जो है वहाँ पर integer type था जब भी कोई इस तरह की चीज होगी कि आपने a से b पे जाना है तो और b से c पे जाना है तो आपको loop भी ज़रूरत पढ़ दिए तो लूप भी इसका character type भी होना चाहिए तो character type आपने loop दिया और 0 से लेके less than 26 याई means कि वह चलेगा 26 time याई मेरा जो a है वो कहते हैं 0 location पर है और मेरा z जो है 25th location पर है ठीक है इस वह से 0 से लेके less than 26 time चलेगा यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि एक अपना lower alpha का array है उसके अंदर i की initial value 0 है उसके अंदर मैं a को add कर आ रहा हूँ सही ना a को 0 plus a करेंगे तो overall a रहेगा a को मैं 0 location पर save कर रहा हूँ इसी तरह capital a को 0 location पर मैं save कर रहा हूँ जिसका मतलब है कि 0 location पर save हो जाएगा जब i की value 1 हो जाएगी तो 1 plus a करेंगे तो 1 जो है वो integer वाला 1 नहीं है वो character वाला 1 है तो character 1 plus a तो होगा b बन जाएगा तो first location के उपर मेरे पास यहाँ पर small b आ जाएगा यहाँ पर मेरे पास capital b आ जाएगा तो अगर कुछ कहा है तो मुझे समझ की नहीं आया है कि मुझे noise आई जाएगा Anyway, यह नहीं में केसे नहीं से कि 26 time execute करेगा और पुरा a से लेके small z और a से लेके capital z तक की values है इन areas में save कर देगा और आखर में हम क्या करेंगे 26 location पर यह नहीं 0 से लेके 25 तक तो a से लेके z तक आगे 26 location पर हम खुद से null character को add on कर देंगे यह नहीं null character को lower alpha में भी और upper alpha में भी add कर देंगे और जब हमें complete ABCD print करानी है तो lower alpha लिटके हमाले पास complete ABCD आ जाएगी अपर हो जो capital letters है वो A to Z capital way में print हो जाएगी इस program को खुद से रखन करके execute करके देखिएगा तक कि आपको फोड़ा का concept गया है वो clear हो अटेंडेंस में ले लेता हूँ अटेंडेंस का form created है उसी में आप attendance मुझे देते हैं अटेंडेंस में अटेंडेंस थाकि मेरे पास record आजाए आज strength कुछ कम लग दी है अटेंस में अटेंस आप अटेंस में अटेंस में इस देखिए अपके आपके आपके आंप आए रही है मुझे दोरह मैसेज करें करें मैं चैट में इसको स्टॉप करता हूँ स्कीन शेयरिक स्टॉप करना। तुबारास हमें लिंक जो हो मैंने प्रेश की दिया है और अगर अब कि इस पे इसमें जो में चैट विंडू इसमें आप देखें आते हैं नहीं हो रहा है और ही प्रेक करने हो रहा है अगर यहां पे अगर आपका नेम लिखा जा रहा है अपना नाम लिख दें ताकि इस फॉर्म के नीचे नाम लिख दें अगर इनकेस के अगर यह लिंक विजिबल नहीं है ग मैंजिबर कर दो पर ले लोँ आरो कर दो दो कर दो क् सुन